Naveen Dahiya YouTube channel पे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज हमारा टॉपिक रहेगा भाषाई कौशलों का ज्ञान। कुछ बच्चों ने कमेंट किया था कि मैम कौशल करा दो, तो बच्चों आज कौशल ही करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे भाषाई कौशल का अर्थ क्या होता है। भाषा कौशल भाषा का व्यवहारिक पक्ष है, यानी कि भाषा कौशल जो है वो भाषा का व्यवहारिक पक्ष होता है। एक दूसरे से विचार आदान प्रदान करने का लिए जो है भाषा हमारा व्यवहारिक पक्ष है। भाषा के द्वारा ही जो हम व्यवहारिक रूप है भाषा, एक दूसरे से विचार आदान प्रदान करने का। तथ्यों, भाव, विचारों तथा कौशलों में शारीरिक अंगों, ज्ञान इंद्रियों, कर्म इंद्रियों का क्रियाशील रहना पड़ता है। यानी कि जब हम बोलते हैं, विचार आदान प्रदान करते हैं, तो ये तो नहीं है ना कि सिर्फ हम बोल रहे हैं। अब जो हमें बोल रहे हैं वो हमें पता भी तो होता है ना हम क्या बोल रहे हैं, वो इमोशन से टच होता है। इमोशन यानी कि भाव जो है, विचार है, जो हम बोलते हैं वो जो हमारे भाव हमारे अंदर होते हैं वही तो हम बोलते हैं ना। तो भाषा का और विचार का ना बच्चों बहुत गहरा संबंध होता है। तो विचार और भाषा का गहरा संबंध होता है। आपने देखा होगा ना, जब कोई बोलता है तो उसके बोलने के तरीके से ही पता चल जाता है कि मतलब वो दुखी है या या फिर वो खुश है। और कौशलों में शारीरिक अंगों, ज्ञान इंद्रियों, कर्म इंद्रियों को क्रियाशील रहना पड़ता है। यानी कि जब हम विचार, भाषा के द्वारा हम अपने विचार व्यक्त करते हैं तो ये तो नहीं है कि ना सिर्फ हम बोल ही रहे हैं और भाषा ही निकल रही, उसके साथ साथ हमारे एक्सप्रेशन भी तो हम देते हैं। हम हाथ, जैसे टीचर होता है वो हाथों को हिलाता है, एक्सप्रेशन देता है, उसमें हमारे टंग का भी यूज होता है और हमारी ज्ञान इंद्रियाँ भी खुली रहती हैं, क्योंकि ज्ञान होगा कुछ किसी चीज़ का तभी तो उस चीज़ को हम बोलेंगे ना। इस प्रकार भाषा का पूर-, भाषा की पूर्णता हेतु भाषा विज्ञान, व्याकरण तथा भाषा का बोध होना आवश्यक है। यानी कि ये चारों कौशल हम तभी सीख पाएंगे तब हमें भाषा का, उसकी विज्ञान, उसके व्याकरण क्या है, उसकी व्याकरण ग्रामर के बारे में हमें पूरा ज्ञान होगा, तभी हम ये कौशल सीख पाएंगे। भाषा के दो रूप होते हैं बच्चों, एक मौखिक, एक लिखित। मौखिक भाषा के अंदर जो है सुनना बोलना आता है और लिखित भाषा के अंदर पढ़ना एवं लिखना आता है। सुनकर अर्थ ग्रहण करना, बोलकर दूसरों को अपने विचार समझाना और लिखित के अंदर पढ़ना एवं लिखना आता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक नंबर का क्वेश्चन भी पूछा जाता है बीएड के एग्जाम में, तो वहाँ पूछा जा सकता है कि मौखिक के अंदर जो है भाषा के दो रूप है, जो मौखिक के अंदर कौन सी चीज़ें आती है, तो सुनना और बोलना, और लिखित के अंदर पढ़ना एवं लिखना आता है। आप इसको याद रखना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। बच्चा सुनकर, बोलकर, पढ़कर और लिखकर विचारों का आदान प्रदान करता है। इन योग्यताओं को विकसित करना ही भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। यानी कि बच्चा सुनकर, पहले वो सुनेगा, सबसे पहले बच्चा सुनता ही तो है ना, फिर सुनकर ही तो कुछ बोलेगा वो, फिर जब उसको बोलना आ जाएगा तभी वो पढ़ना सीखेगा, और फिर पढ़ने के बाद जो है वो फिर वो लिखना सीखेगा लास्ट में। तो क्रमानुसार होती हैं ये चीज़ें। और शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है, यानी कि जब स्कूल में बच्चा जाता है, शिक्षण का जो उद्देश्य क्या होता है, ये चारों स्किल जो है डेवलपमेंट कराना बच्चे में, इन्हें ही भाषा शिक्षण के कौशलात्मक उद्देश्य कहा जाता है। और कौशलात्मक उद्देश्य कितने होते हैं, तो ये चार होते हैं।
चार प्रकार के होते हैं कौशलात्मक उद्देश्य। सबसे पहला है श्रवण कौशल। श्रवण कौशल जो है पहले नंबर पे है, यानी कि सबसे पहले है ना सुनना सीखते हैं। छोटा बच्चा जो होता है पहले वो सुनता है, बाद में ही तो बोलेगा। श्रवण कौशल यानी कि लिसनिंग स्किल, सुनकर अर्थ ग्रहण करना ही श्रवण कौशल कहलाता है। डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है, केवल सुनना ही श्रवण कौशल नहीं होता बच्चों, सुनकर उसका अर्थ ग्रहण यानी कि हमने जो सुना है उसका अर्थ हमें पता होना चाहिए, तभी श्रवण कौशल कहलाएगा वो। लिसनिंग स्किल यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं। और नंबर दो पे फिर है पठन कौशल। पठन कौशल यानी कि रीडिंग स्किल, पढ़कर अर्थ ग्रहण करना ही पठन कौशल कहलाता है। ये नहीं कि हम पढ़ रहे हैं और कौशल पूरा हो गया, नहीं, जो हमने पढ़ा है ना उसका अर्थ हमें पता होना चाहिए बच्चों, तभी हमारा पठन कौशल पूरा होता है, रीडिंग स्किल। नंबर तीन पे है मौखिक अभिव्यक्ति कौशल। मौखिक अभिव्यक्ति कौशल क्या होती है? यानी कि बोलकर विचार व्यक्त करना, बोलकर अपने विचार व्यक्त करना या विचार रखना दूसरों के सामने ही मौखिक अभिव्यक्ति कहलाती है, स्किल ऑफ ओरल एक्सपीरियंस। और मौखिक अभिव्यक्ति को है ना बच्चों, एक चीज से एक नाम उसे और भी जानते हैं, मौखिक अभिव्यक्ति को जो है वाचन कौशल भी कहते हैं। वाचन कौशल, मौखिक अभिव्यक्ति कौशल एक ही बात है। हिंदी में ना एक शब्द के कई कई मीनिंग निकलते हैं। नंबर चार है लेखन कौशल, राइटिंग स्किल। ये सबसे लास्ट में होता है लेखन कौशल। और इसकी डेफिनेशन की बात करें तो लिख कर विचार व्यक्त करना, लिख कर अपने विचार व्यक्त करना और हमें क्या लिखा उसका अर्थ भी हमें पता होना चाहिए, तभी हमारा लेखन कौशल पूर्ण होता है। लिख कर विचार व्यक्त करना ही लेखन कौशल कहलाता है, राइटिंग स्किल। श्रवण कौशल और पठन कौशल को ग्राह्यात्मक कौशल कहते हैं और मौखिक कौशल और लेखन कौशल को अभिव्यंजनात्मक कौशल कहते हैं। ये क्वेश्चन है ना पूछा जा सकता है बच्चों, एक नंबर का या फिर दो नंबर का क्वेश्चन भी पूछा जाता है। दस क्वेश्चन जो है बीएड में पूछे जाते हैं एक एक नंबर के, कई बार पाँच क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। तो वहां पे ये पूछा जा सकता है कि जो ग्राह्यात्मक कौशल है ना उसके अंदर कौन से कौशल आते हैं, तो श्रवण कौशल और पठन कौशल जो है बच्चों ग्राह्यात्मक कौशल के अंतर्गत आते हैं। सीटेट में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और मौखिक कौशल के अंतर्गत जो है, सॉरी, अभिव्यंजनात्मक कौशल जो उसके अंतर्गत जो है मौखिक कौशल और लेखन कौशल आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। श्रवण कौशल का अर्थ क्या होता है, क्योंकि सबसे पहले श्रवण कौशल पढ़ेंगे हम। सुनकर अर्थ ग्रहण करना ही श्रवण कौशल होता है। भाषा सीखने का प्रथम चरण श्रवण ही होता है, यानी कि सुनना होता है। ये भी पूछा जा सकता है कि भारत सॉरी भाषा का प्रथम चरण क्या होता है, तो श्रवण कौशल ही होता है या फिर श्रवण होता है, सुन, सुनना। और श्रवण कौशल का महत्व, तो अब पढ़ेंगे हम श्रवण कौशल के का महत्व क्या होता है। तो नंबर एक है अन्य भाषाई कौशलों का आधार है श्रवण कौशल। तो देखो इसका मीनिंग यहाँ पे ये है कि जो श्रवण कौशल है ना वो अन्य भाषाई कौशलों का आधार है, क्योंकि जब हमें सुनना ही नहीं आता होगा, हम सुन, जैसे कुछ बच्चों को आपने देखा होगा कम सुनाई देता है, तो जिस बच्चे को कम सुनाई देता है ना उसको क्या होता है, वो पढ़ाई में भी ज़्यादातर ना अच्छा नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि उसको सुनाई सुनाई कम देता है।
तो जिस बच्चे को सुनाई कम देता है ना, वो पढ़ने में भी ज़्यादातर अच्छा नहीं मिलेगा, क्योंकि जो उस वो सुन रहा है उसको उसका पता ही नहीं है, यानी कि या फिर उसको कम सुनाई दे रहा है, तो कम सुनाई दे रहा है तो वो समझ नहीं पाएगा कि क्या बोल रहा है। अब उसको सुनाई कम दे रहा है तो फिर वो बोले भी कम गा, क्योंकि उसको पता ही नहीं, क्योंकि दूसरों से ही से बच्चा जब स्टार्टिंग में छोटा बच्चा होता है धीरे धीरे दूसरों से ही तो बोलना सीखता है ना कि दूसरे क्या बोल रहे हैं घर में, माता पिता परिवार, उनसे सीख के फिर वो स्कूल जाता है, धीरे धीरे सीखता है वो। तो जब वो उसको सुनना ही सॉरी उसको कम सुनाई दे रहा है तो फिर ना वो उसका श्रवण कौशल अच्छे से नहीं होगा। इस वजह से फिर उसका जो अगला कौशल है वो भी अच्छे से नहीं होगा। श्रवण के बाद फिर वो बोलना भी अच्छे से नहीं बोल पाएगा वो, और बोल अच्छे से नहीं पाएगा तो फिर बच्चों वो जो है ना पढ़ भी अच्छे से नहीं पाएगा और फिर लिख भी अच्छे से वो नहीं पाता। पढ़ाई में भी ऐसा बच्चा पीछे ही होता है। तो अन्य भाषाई कौशलों का आधार जो है श्रवण कौशल है, क्योंकि जब सबसे पहले सुनकर हमें अर्थ ग्रहण आ जाएगा ना, तभी हम अगला कौशल सीख पाएँगे। तो ये सबसे प्रथम कौशल है और सभी कौशलों का आधार है। एक नंबर के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है ये। नंबर दो है, बच्चे के शब्द भंडार में वृद्धि होती है। अब श्रवण कौशल श्रवण कौशल से जो है शब्द भंडार में वृद्धि कैसे होती है? क्योंकि जब छोटा बच्चा होता है, अनुकरण से जो है बच्चा भाषा सीखता है, माता पिता से, बहन से, भाई से, घर में दादा दादी जो भी होते हैं, तो जितने वो शब्द बोलते हैं तो बच्चा भी बोलता है। जितना मतलब घर में आप उससे ज़्यादा बातचीत करते हैं ना, ज़्यादा मनोरंजन की जो उससे बातें बताते हैं, तो उस उतना ही उसका शब्द भंडार में वृद्धि होती है। जैसे क्लास में भी जब बच्चा वाद विवाद प्रतियोगिता होती है तो बच्चे का शब्द भंडार में वृद्धि होती है, जैसे वो दूसरों को ध्यानपूर्वक अगर सुनता है तो। मातृभाषा शिक्षण के लिए उपयोगी है। मातृभाषा शिक्षण के लिए उपयोगी है श्रवण कौशल, क्योंकि जब मातृभाषा में जब बच्चे को हम साहित्य, रामायण, महाभारत, उसकी अपनी मातृभाषा में ये चीज़ दिखाते हैं, साहित्य की बुक पढ़ाते हैं या फिर टीवी पे उसको दिखाते हैं साहित्य की कुछ विधाएँ, तो जो मातृभाषा शिक्षण में तो फिर उसका जो है मातृभाषा शिक्षण भी बढ़ता जाता है बच्चे का, अगर उसको अच्छे से वो सुनेगा तो। साहित्यिक क्रियाओं को सीखने के लिए महत्वपूर्ण, साहित्यिक क्रियाओं को सीखने के लिए महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि श्रवण श्रवण कौशल साहित्यिक क्रियाओं भी जैसे टीवी पे जब उसको दिखाते हैं या फिर सुनाते हैं, घर पे कहानियाँ सुनाती हैं दादी नानी, तो उसका श्रवण कौशल अगर सुन अच्छे से रहा, सुनकर अर्थ ग्रहण करा, तभी तो उसकी साहित्यिक क्रियाओं को सीख क्रियाओं सीखने का विकास होगा ना, तो इसलिए महत्वपूर्ण है। अब बात कर लेते हैं श्रवण कौशल के उद्देश्य की। तो श्रवण कौशल के उद्देश्य क्या क्या है? नंबर एक है ध्यानपूर्वक सुनना। ध्यानपूर्वक सुनना पहले नंबर पे है, यानी कि छात्रों में दूसरों की बातों को ध्यानपूर्वक सुनने की आदत डालना। टीचर का क्या कर्तव्य बनता है? ध्यानपूर्वक सुनना, यानी कि जो है छात्रों में दूसरों की बातों को ध्यानपूर्वक सुनने की आदत डालना एक टीचर का कर्तव्य है श्रवण कौशल के लिए। नंबर दो है अनुकरण करने की योग्य बनाना।
यानी कि दूसरों के द्वारा किए गए उच्चारण को सुनकर शुद्ध उच्चारण का अनुकरण करवाना ही टीचर का कर्तव्य है। दूसरों के जो है उच्चारण का अनुकरण करने के योग्य बनाना चाहिए बच्चे को। नंबर तीन है स्वराघात, बालाघात, उचित उतार चढ़ाव से बोलने की आदत डालना बच्चे में। यानी कि स्वराघात बालाघात के बारे में मैंने एक बार आपको पहले भी बताया था बच्चों, मातृभाषा का जब क्वेश्चन करवाया था। यानी कि स्वराघात बालाघात होता है उचित उतार चढ़ाव, जैसे एकदम से हम कौन सी लाइन में हमें जोर लगाना, कौन सी लाइन में हमें धीरे से बोलना। यानी कि जैसे ए, ए, मैं बता देती हूँ, जैसे हम मनीषा लिख रहे हैं, सॉरी, जैसे काला हम लिखते हैं, तो काला जब शब्द हम लिखते हैं तो ज़्यादा जोर लय पे लगाते हैं हम, काला काला ऐसे बोलते हैं हम। अगर हम इसको ऐसे बोलने लग जाए काला, तो शुद्ध तो है लेकिन बोलने का तरीका गलत हो जाएगा, लहजा गलत हो जाएगा। तो ये ऐसे ही फिर स्वरों में होता है। तो यही होता है बालाघात कि कहाँ हमें ज़्यादा जोर लगाना है, किस वर्ण पर ज़्यादा जोर लगाना है, तो उचित उतार चढ़ाव के साथ बोलने की आदत बच्चे में डालनी चाहिए टीचर को। नंबर चार है श्रुत सामग्री का अर्थ समझाने के योग्य बनाना। यानी कि श्रुत सामग्री का अर्थ समझाने के योग्य बनाने का यहाँ पे ये है कि जो उसने सुना है ना उसका अर्थ बच्चे को समझ में आना चाहिए। ये टीचर को बच्चे को इस योग्य जो अध्यापक को बच्चे को बनाना चाहिए। टीचर ने जो बोला है, जो पढ़ाया है, वो अगर बच्चा सुन सुन तो रहा है लेकिन उसका अर्थ समझ में नहीं आ रहा है, तो फिर वो कोई फ़ायदा नहीं हुआ उसका शिक्षण का। श्रुत सामग्री का सारांश ग्रहण करने की योग्यता नंबर पाँच विकसित करना। यानी कि श्रुत सामग्री जो उसने विषय वस्तु पढ़ाई है, जो पठन सामग्री टीचर ने बच्चे को पढ़ाई है, तो उसमें उसको ग्रहण करने उसका जो सारांश, उसकी जो मेन थीम क्या है बच्चों, वो ग्रहण करने की योग्यता बच्चे में विकसित होनी चाहिए। नंबर छः, छात्रों को साहित्यिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रेरित करना। यानी कि छात्रों को साहित्यिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रेरित करना, यानी कि जब साहित्यिक गतिविधियों में जैसे कोई नाटक हो गया, महाभारत में हम कोई आप बच्चे से कोई रोल प्ले करवा रहे हो, किसी नाटक में करवा रहे हो, मातृभाषा शिक्षण में कोई नाटक करवा रहे हो, तो साहित्यिक गतिविधियों में जब वो वहाँ पे वो रोल करता है ना बच्चा, तो वो वहाँ पे कुछ ना कुछ सुनेगा भी, तो सुनेगा तभी बोलेगा, तो इससे भी जो है ना श्रवण कौशल का विकास होता है। और टीचर को है ना बच्चे को प्रेरित करना चाहिए इन चीज़ों में भाग लेने के लिए। वक्ता के मनोभाव के को समझने की निपुणता विकसित करना। वक्ता होता है बोलने वाला और श्रोता होता है बच्चों सुनने वाला। वक्ता बोलने वाला होता है और श्रोता होता है सुनने वाला। मनोभाव क्या होते हैं, यानी कि इमोशन, मनोभाव जो होते हैं इमोशन होते हैं। तो वक्ता के जो भी बोलने वाले के जो मनोभाव है ना, उसके इमोशन है, यानी कि वो बोलना क्या चाह रहा है उसको समझने में निपुणता होनी चाहिए बच्चे की। टीचर का कर्तव्य बनता है कि उसको समझने की निपुणता विकसित करना बच्चे में। कि जैसे हम कई बार होता है ना बोल रहे हैं कुछ, लेकिन उसका अर्थ क्या होता है, हमारा मीनिंग क्या होता है उन शब्दों का, तो ऐसे बच्चों में टीचर को जो है ये कला विकसित करनी चाहिए।
श्रवण कौशल की विधि आ जाती है अब आगे। तो श्रवण कौशल की विधियाँ क्या होती है, ये हम आपको पढ़ाएँगे। तो नंबर एक है सस्वर वाचन। श्रवण कौशल की विधियों में सबसे पहले नंबर पे सस्वर वाचन। छात्र अध्यापक के द्वारा, छात्र जो है अध्यापक के द्वारा किए गए आदर्श वाचन को ध्यानपूर्वक सुनकर अर्थ ग्रहण करे। यानी कि छात्र जो है अध्यापक ने जो पढ़ाया है ना, आदर्श वाचन किया है, यानी कि जो भी उसने पढ़ाया है, तो बच्चे ना उसका ध्यानपूर्वक अनुकरण वाचन ध्यानपूर्वक करें और शुद्ध उच्चारण, बालागति, गति आदि ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। छात्रों में, छात्रों से भी सस्वर वाचन कराकर अध्यापक यह पता लगा सकता है कि छात्र ध्यान से सुन रहे हैं या नहीं। यानी कि अध्यापक ने जो पढ़ाया है, सस्वर वाचन कविता का करवाया, तो बाद में बच्चों से भी करवा के देखना चाहिए ताकि उसको पता चल जाए अध्यापक को कि उन्होंने उनकी बात ध्यान से सुनी है या नहीं। प्रश्नोत्तर विधि नंबर दो है प्रश्नोत्तर विधि। अध्यापक को पठित सामग्री में से बच्चों के प्रश्न पूछने चाहिए, इससे जांच हो जाती है कि बच्चे विषय वस्तु को ग्रहण कर रहे हैं या नहीं। यानी कि अध्यापक जो है ना, प्रश्नोत्तर विधि में क्या होता है कि पढ़ाने के बाद है ना, बाद लास्ट में जो उसने विषय वस्तु या सामग्री पढ़ाई है बच्चे को, तो बाद में ना लास्ट में प्रश्न पूछने चाहिए छात्र को। इससे फिर जांच हो जाती है कि छात्रों ने सुना है या नहीं सुना है विषय वस्तु को। और ना अध्यापक अगर प्रश्न पूछेगा ना बच्चे से, तो क्या होता है कि छात्र फिर सावधान भी रहेंगे क्लास में, क्योंकि है ना उनको पता होता है कि किसी भी टाइम टीचर जो हमसे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो फिर ना इसलिए वो उसकी बात को ना ध्यानपूर्वक सुनेंगे, क्योंकि मन में एक डर सा रहता है कि हाँ वो क्वेश्चन पूछ सकता है, तो वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर इससे अगर अध्यापक क्वेश्चन नहीं पूछता तो बच्चा फिर इतना ध्यान नहीं लगाता है। नंबर तीन है कहानी कहना व सुनना। अध्यापक को बच्चों को कहानी सुनानी चाहिए, फिर उसी कहानी को बच्चों से सुनना चाहिए। इससे पता चल जाएगा कि बच्चों की ने कहानी ध्यानपूर्वक सुनी है या नहीं है। यानी कि पहले अध्यापक बच्चों को कहानी सुनाए, फिर बाद में बच्चों से सुने। इससे पता चल जाता है कि उसने उन्हें सुनी भी है या नहीं भी सुनी है। और ना इससे बच्चों की कहानी में कहानी में तो देखो बच्चों की रुचि भी बहुत ज़्यादा होती है, खुश होकर वो कहानी सुनते हैं। और कहानी के द्वारा ना टीचर बच्चों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सकता है अपनी विषय वस्तु की तरफ। नंबर चार है श्रुतलेख। अब श्रुतलेख से आप सोचेंगे कि श्रुतलेख से तो जो है लेखन कौशल का विकसित करने का साधन है, तो ये बात सही है कि श्रुतलेख जो है वो लेखन कौशल को विकसित करने का साधन है, लेकिन है ना श्रवण कौशल को प्रशिक्षण देने में भी इसका यूज किया जा सकता है। छात्रों को भाषण से पहले अगर ये बता दिया जाए कि भाषण को वो ध्यान से सुने, क्योंकि है ना भाषण जब समाप्त हो जाएगा तो उसके बाद हम प्रश्न पूछेंगे। अगर टीचर बच्चे को बोले कि भाषण को आप ध्यान से सुनो, जैसे कोई बच्चा भाषण दे रहे हैं फिर कोई टीचर दे रहा है, उसके बाद में हम आपसे प्रश्न पूछेंगे, तो फिर क्या करेंगे बच्चे ना उस भाषण को ध्यानपूर्वक सुनेंगे, क्योंकि बाद में उनको क्वेश्चन जो बताने हैं, तो इससे बच्चे का श्रवण कौशल और ज़्यादा विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉरी नंबर छः है वाद विवाद। वाद विवाद में भाग लेने वाले छात्रों को हर बात ध्यानपूर्वक सुननी होती है। इससे उनके शब्द भंडार में भी वृद्धि होती है और वाद विवाद की समाप्ति पर प्रश्न भी पूछने चाहिए टीचर को। यानी कि जो वाद विवाद की जो प्रतियोगिता ना, ये बहुत ही एक बहुत अच्छा टीचिंग मेथड होता है। इसमें जो है ना बच्चे एक दूसरे से वाद विवाद करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, तो शब्द में भी शब्द भंडार में भी वृद्धि होती है, खासकर छोटे बच्चों की तो और ज़्यादा। और श्रवण कौशल का भी जो है विकास होता है, क्योंकि समय समय पर जब अध्यापक जो है उचित विषय का चुनाव करके वाद विवाद का आयोजन करता है तो छात्र उसमें भाग लेते हैं, तो वो ना प्रोत्साहित होते हैं और टीचिंग मेथड भी अच्छा होता है इससे। नंबर सात है दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग। तो दृश्य श्रव्य सामग्री में क्या आ जाते हैं बच्चों? दृश्य श्रव्य सामग्री में जैसे टीवी है, रेडियो है, ग्रामफोन ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्ड ये आ जाते हैं। और दृश्य सामग्री तो होती है जिसमें सिर्फ जो हमें सिर्फ दिखाई देती है, और श्रव्य सामग्री जो हमें सुनाई देती है, और जिसमें ये दोनों चीज़ें ऐड होती है ना, दृश्य श्रव्य सामग्री, यानी कि दृश्य श्रव्य सामग्री का उदाहरण पूछे तो टेलीविजन, क्योंकि उसमें हमें सुनाई भी देता है और दिखाई भी देता है। और जैसे रेडियो है ना, वो सिर्फ श्रव्य सामग्री है, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ हमें सुनाई देता है रेडियो में। तो इनका भी आप यूज कर सकते हैं श्रवण कौशल के विकास के लिए और टीचिंग मेथड को अच्छा बनाने के लिए। ग्रामोफोन एवं टेप टेप रिकॉर्डर, ये श्रवण कौशल को विकसित करने के लिए एक उपयोगी एवं रोचक साधन है। कहानी, कविता, महापुरुषों के भाषण, नाटक सुनाकर बच्चों को साहित्य की तरफ आकर्षित किया जा सकता है। यानी कि जब इन चीज़ों का हम यूज करेंगे ना, तो एक तो शिक्षण बहुत ही आकर्षक बन जाता है। बच्चे ना वैसे जब पढ़ाते हैं ना टीचर, जब इतने अच्छे से नहीं समझते, इतने खुश होकर नहीं पढ़ते, खासकर छोटे बच्चे, और जब ये चीज़ों का हम यूज करेंगे ना तो बच्चा ज़्यादा आकर्षित होकर सीखता है, सीखने में ज़्यादा ध्यान भी लगाता है। और इससे क्या होता है ना, शुद्ध उच्चारण की शिक्षा देने में भी जो है सहायता मिलती है। टेप रिकॉर्ड के द्वारा जो है ना किसी भी साहित्य कार्यक्रम को हम रिकॉर्ड करके जब चाहे छात्रों को सुना सकते हैं। और सुनाने के पश्चात जो है एक वार्तालाप एवं प्रश्नोत्तर प्रश्नोत्तर द्वारा छात्रों के श्रवण कौशल की जांच भी जरूर करनी चाहिए टीचर को। रेडियो रेडियो का भी इसमें यूज कर सकते हैं। रेडियो के द्वारा आकाशवाणी केंद्रों के द्वारा जो छात्र के लिए तरह तरह के मनोरंजन कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं और श्रवण कौशल विकास करने के लिए इसका प्रयोग भी प्रभावशाली रहता है। यानी कि रेडियो का भी आप यूज कर सकते हैं क्लास में, और घर पे भी बच्चों को रेडियो में अच्छे अच्छे कार्यक्रम सुना सकते हैं। और क्लास में जब कभी-कभी आप बच्चों को रेडियो पे सुनाते हैं अच्छे कार्यक्रम, तो श्रवण कौशल का जो है विकसित करने में सहायता ली जा सकती है। नंबर तीन पे फिर टीवी टीवी का भी हम यूज कर सकते हैं। ये श्रवण कौशल को विकसित करने इसका बेहतर साधन है।
बच्चे को घर में अच्छे कार्यक्रम दिखाए जाएँ, विद्यालय में भी कभी कभी इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखिए जब जो हम टीवी जब बच्चा देखता है, टेलीविज़न या फिर दूरदर्शन, तो उस पर अगर आपको कुछ भी बच्चे को चीज़ दिखा रहे हैं तो वो ध्यानपूर्वक सुन रहा है, उसका अर्थ ग्रहण कर रहा है, तो इससे भी जो है उसके श्रवण कौशल की जो है पूर्ति होती है और उपयोगी सिद्ध होता है। और क्लास में भी अगर कभी कभी बच्चे को आप टीवी में कुछ अच्छी चीज़ें दिखाएँ तो इससे जो है टीचिंग मेथड भी अच्छा बनता है। वीडियो नंबर चार पे है वीडियो। जिस तरह किसी भी वार्तालाप आदि का टेप कर रिकॉर्ड टेप रिकॉर्ड द्वारा बच्चों को सुनाया जा सकता है, विद्वानों के भाषणों एवं विभिन्न शैक्षणिक कार्यक्रम को के कैसेट लाकर जो है बच्चों को दिखाया जा सकता है। वीडियो द्वारा प्रोजेक्टर के जो पर्दे पर्दे पर सॉरी वीडियो के द्वारा है ना प्रोजेक्टर के पर्दे पर दिखाया जा सकता है ये चीज़ें। और विद्वानों के भाषण जो हैं, विभिन्न शैक्षणिक कार्यक्रम जो हैं वो कैसेट लाकर बच्चों को दिखाए जा सकते हैं। इससे है ना श्रवण कौशल के साथ साथ मौखिक अभिव्यक्ति कौशल को भी विकसित होने में बच्चों सहायता मिलती है।